आज इंपर्टेंट वीडियो होने वाला है बहुत ही जादा क्योंकि जो भी स्टूरेंस नेट की प्रप्रेशन कर रहे हैं पहली बार नेट दे रहे हैं उनके लिए मैं बता दूं कि आज के वीडियो में आपको बताऊंगी कि जैसे जून मंत में एक्जामिनेशन की जो तो देखे नेट का जो एक्जाम है 2024 में होगा अभी जैसे दिसम्बर में 2023 में हुआ था इसका नोटिफिकेशन कभ जारी किया जाएगा एक्जामिनेशन डेट के बारे मैं बताऊं तो डेट एनाउंस हो गई है लिजबिटी क्राइटिरिया क्या होगा स्लिबस क्या होगा यह उन स्टूरेंस के लिए जारा इंपोर्टेंट होने वाला है वीडियो जो इस बार पहली बार नेट का एक्जाम देने जा रहे हैं तो देखे नेट का एक्जाम जो है वो एन्टीय क्या है एक संस्था है जिसका नाम है नेशनल टेस्टिंग एजनसी और जो यह एक्जा कि इसका शाल वन में 2 बार होता है और दो बार होने के साथ में पहला एक बार होता है जून में दूसरा होता है तो अभी में जसे सम्बर का एक्जाम फिनिष हो धिसका रिजल्ट आचुका है ऐठानारी डिजल्ट है रिजल्ट अचति हूं खैना से लीईकार चौरदा दिस इस वार कि मैं बता दूं कि NTA ने अपनी जो examination का schedule है को declare कर दिया है 10 June से लेकर 11-21 June के बीच में आपके exam अब आप कहेंगे इतना लंबा exam होता है तो देखे exam में जो total subject होते हैं फुल मिला कर 83 ऐसे subject होते हैं जिसमें ये exam conduct होता है अब मैं आपको बता दूं कि ये exam भी दो category में होता है कैसे दो category में होता है पहला तो ये कि UGC net कहते हैं इसको और दूसरा होता है एक और नाम आप सुनते होंगे CSIR net अब CSIR net और UGC net दोनों में क्या difference है तो UGC जो net conduct कराती है वो करवाती है आपका 83 subjects में जो कि humanities के language के और foreign language के ये सारे subjects होते है अगर आपका subject science stream का है जैसे suppose करते हैं आपने physics से MSC किया हुआ है बोटनी से, जोलोजी से इस तरीके के आपने subject करें तब आपको CSIR net का form फिल करना होगा UGC करवाएगी इन 83 subjects में जिसमें कि humanities के सारे subjects आते हैं English के आते हैं और तमाम तरह के subject आते हैं कौन-कौन से आते हैं इसके बारे में मैं भी आपको पताऊंगी तो अभिस्वान जून में जो exam होने वाला है उसकी date कब से कब तक है 10 June से लेकर 21 June तक आपका exam होगा आगे बढ़ते हैं तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि exam जो है वो कौन करवाता है UGC National Testing Agency ठीक है UGC क्या है University Grant Commission मतलब आप यह मानने के चलें higher education का जो माई बाप है वो है UGC UGC के तहत ही के अंडर ही यह सारी चीज़े आती है जो कुछ भी higher education से समझे तो चाहे university का application हो जाए चाहे deemed university का हो जाए चाहे जिस तरीके भी आपका higher education में कुछ भी activity होती है उस सब कुछ generate कहां से होती है UGC से होती है और एक संस्था बना दी गई है exam conduct कराने के लिए वो होती है national testing agency मतलब इसका काम ही है exam conduct कराना इसलिए इसको UGC NET भी कहा जाता है NTA UGC NET भी कहा जाता है अब NET का full form भी समझ लीजे क्योंकि जो भी students पहली बार दे रहे है उनको बहुत सारा confusion होता है NET का मतलब क्या होता है N से होता है national E से होता है eligibility और T से होता है test ठीक है national eligibility test मतलब राश्रिय पात्रता परीच्छा अब किस चीज के लिए पात्रता अगर आप suppose करते हैं आपने PG कर लिया और आप चाहते हैं कि किसी government college में या आप किसी private college में assistant professor बन जाए assistant professor का मतलब जो college में सबसे पहली initial post होती है वह होती है assistant professor कहीं पर भी इसे lecturer post भी कहा जाता है अगर आप इसके लिए job चाहते हैं चुकि बहुत अच्छी post होती है अगर आपने PG किया हुआ है तो आप चाहेंगे कि पहली आपको अच्छी कहीं न कहीं government job मिल जाए जिसमें salary भी बहुत अच्छी होती है salary का amount मैं बता दू तो 47,000 starting होता है उसके बाद फिर बहुत यह अच्छा 8 pay commission 10 pay commission लग जाता है इसमें आपका 1 lakh के उपर है आपकी salary चली जाता है तो वह बहुत अच्छा motivation होता है अपने exam को कंड़ कर देने के लिए ठीक है तो national testing agency national level पर test होता है यह मतलब राश्टी इस तरपर होता है अगर आप net qualify कर जाते हैं तो भारत में कहीं पर भी भारत की जितने राज्ये हैं कहीं पर भी आप जाएंगे तो आपका यह जो certificate है वो valid माना जाएगा आप कहीं पर भी पूस्ट निकलती है उसके लिए आप eligible हो तो national level का होता है आप इसमें भी दो options होते हैं क्या option होते हैं कि पहला तो होता है कि आप lectureship के लिए केवल जाना चाहते हैं कि मतलब आप PCB university में lecture बनना चाहते हैं तो आप जाएंगे तो net का form फिल करेंगे दूसरा होता है एक और बात कही जाती है JRF अब यह JRF क्या होता है JRF क करते हैं आपने net qualify किया और आपका purpose है कि आप आगी जाकी PhD करना चाहते हैं या research की field में जाना चाहते हैं तो अगर आप JRF qualify कर जाते हैं तो JRF qualify करने के बाद में आप UGC के तरफ से ही आपको grant मिलेगी जिसके कारण से आप research कर पाएंगे स्टाइफंड मिलता है और वह बहुत अच्छा स्टाइफंड होता है पहले junior का मिलता है जो कि अभी रिसेंटली इस्टाइफंड को बढ़ा भी दिया गया पहले 31,000 अब 37,000 संथी हो गया है बहुत आपको मन्तिली बेसस पर मिलता है और दो साल तक मिलता है junior research fellowship का उसकी बार फिर आप इसको अपग्रेट करते हैं तो आप senior research fellowship में चले जाते हैं और उसी दौरान आप अपनी PhD भी complete कर सकते हैं तो जब हम net exam देते हैं तो दो तरीके से form फिल होता है केवल लक्शेशिप के लिए या फिर जियारेट के ठीक है अब बात कर लेते हैं जो भी students इस बार देना चाहते हैं net को सुछते हैं क्या हमें दो अलग-अलग form फिल करने पड़ेंगे खालना चाहते हैं और चेवल के लिए नियुक्राम कि राव कि अनलग या इस दुरन वगलती लिया राहे हैं क्यों सब्सक्राशूर कि ये अचाहिए अजनों ने ना चाहिए हैं अगर आप जयारख के लिए आपककर आपके में और हजाना कर दो कम जा आएज कर आख अन्दर के लिए लिए कोई और कम तो आप NET का exam दे सकते हैं lectureship के लिए आगे बाढ़ ले तो थोड़ा बात कर लेते हैं overview समझ लेते हैं कि क्या होता है ये conducting body मतलब जो NET का exam clear conduct कराती है वो national testing agency इसको NTA कहा जाता है मैंने आपको पहले बताया exam का नाम क्या कहा जाता है तो UGC NET 2024 में होगा इसलिए 2024 होगा पोस्ट असिस्टन प्रोफिसर के लिए या फिर junior research fellowship के लिए दूसरा अगला होता है एक्जाम का level national level पर होता है राष्टरी इस तर पर होता है एक्जाम की frequency साल भर में दो बार होता है twice a year मतलब एक बात जून में होता है दूसरा अभी जून का एनाउस कर दिया है तो जून में होगा फिर दिसम्बर में होगा मोड ऑफ एक्जाम की बात कर ली जाए कि किस तरह से एक्जाम होते हैं तो computer-based test होता है मतलब CBT mode इसको कहा जाता है ठीक बहुत सुना होगा आपने ही CBT mode मतलब क्या पेपर पैन पर आपको पर आपने हिसाब से अपनी लेंग्विश को चैन कर सकते हैं उसे साब से अपने एक्जाम दे सकते हैं पेपर की संख्या मताई जाए तो दो पेपर होते है पहला paper 1 होता है paper 1 का मतलब क्या होता है paper 1 ऐसा जिसमें एक general awareness type का syllabus बनाया जाता है जिसमें teaching aptitude और research aptitude और reasoning भी होग साथ ही साथ में आपका comprehension भी होगा DIA मतलब की data interpretation भी होगा इस तरीके से एक syllabus generate किया जाता है और वो paper 1 होता है इसमें 50 प्रशन पूछे जाते है paper 1 में और paper 2 होता है आपका subject का paper कौन सा subject जिसमें आपने अपना PG किया हुआ है मतला आपने post graduation जिस भी subject से किया है उस subject से आप अगली बात है अगर आप किसी तर से problem में फस जाते तो यहां पर आप call कर सकते है official website यह है इनकी ugcnet.nice.nice.in इस पर आप सारी information चैक कर सकते है important dates के बारे में बता दिया जाए तो मैंने आपको बताया 10 से 14 के बीच जो exam है वो 14 से 21 के बीच में होगा है लेकिन form कब तक आएगा तो form जो है वो April के महिने तक announce किये जाएगे थोड़ा और लुक कर लेते हैं इसके बारे में ugcnet का notification expected है कि यह April के month तक आएगा फिर ugcnet का application form कब आएगा तो जब April में form announce होगा उसी समय आपका जो notification है वो भी बता दिया जाएगा application की जो process है वो कब तक end होगी जब application start होगा उसके बाद ही करीमन एक तेर महने का समय होता है उसके बाद फिर आपकी process finish हो जाएगी exam की date जरूर है जो की बता दी गई है यह बिल्कुल fix है इसमें कोई संसोर्दन नहीं होगा क्योंकि पिछले दो या तीन session से हम दीख रहे हैं कि जो date बताई जाती है उसमें ही आपका exam होता है तो 10 से 21 जून के बीच में आपका exam होगा फिर जो admit card है वो मही के महीने में expected होंगे answer की result हो जाता है जब exam हो जाता है उसके 8 या 10 दिन के बाद में provisional answer की जारी की जाती है और उसके बाद में आपको time दे जाता है कि अगर आप challenge करना जाते हैं किसी भी question को तो आप challenge कर सकते है फिर उसके बाद में आपका result आएगा त को तो दिसंबर में exam जो हुआ था वो 6 से 14 दिसंबर के बीश में हुआ था और जो result आया है वो 18 जनवरी को आया मतलब वही मालीचे मोटा मोटा हिसाव के एक महीने का लगभख समय लगता है result के announcement आप ये बात कर लेते हैं examination date के बारे में तो बहुत अच्छे से आप याद कर 10 तारिक से लेकर 21 जून के भीश में आपके exam होंगे अब इतना लंबा समय क्यों लगता है इसके बारे में बता दो क्योंकि 83 subjects है अब हर एक subject नहीं तो यहां पर ऐसा होता है कि हर एक दिन कई सारे subjects के paper होते हैं जिसमें आपका क्यूंकि computer-based test है तो इसलिए ऐसे centers बनाए जा लिए इतना लंबा समय लगता है अब जैसे आपके exam announce कर दी जाएंगी और जब date होगी जैसे 10 जून है तो 10 जून मान लीचे 1 जून तक आपकी date sheet बता दी जाती है कि date sheet में आपका यह पता चल जाएगा कि आपका particular subject किस date में आपका exam होगा अब candidate expected admit card है वो करीबन मान के चले admit card कब तक आता है तो यह चीज बहुत ध्यान से आप लोग सुन नीचे बाद में आप पैनिक होते है admit card आपकी date होगी जिस date में आपका exam होना है उसकी 2 या 3 दिन पहले ही आपका admit card आता है date sheet पहले से आजाएगी लेकिन admit card 2 या 3 दिन पहले ही आएगा और इसके बाद में सार eligibility criteria की बात कर लेते हैं कि क्या है eligibility criteria June 2024 के लिए तो आपने PG किया हो आपका subject जो भी है आप जिस subject में करना चाहते हैं उसमें आपने PG किया है किसी recognized university से तब आप net का exam दे सकते हैं अब PG तो आपने किया है मतलब post graduation किया है MSC किया होगा MA किया होगा तो PG का जो stream है यहां पर आपक जगनाइस university होने चाहिए UGC से क्योंकि बहुत सारी university को UGC ने blacklist भी कर दिया है फरजी घुशित भी कर दिया है तो आप बहुत ध्यान से जब भी कोई university chain करते हैं जब किसी भी course को enroll करते हैं तो बहुत ध्यान से देखें कि वह जो भी college या university है वो UGC से affiliated है या नहीं है और उसके बाद आपका जो master's होगा जिस भी subject में आपने master किया है अगर आप journal category के हैं तो आपको 55% से अगर आपने master's की है अच्छा 55% का मतलब completely 55 होता है यहां पर 44.5 भी नहीं चलेगा 44.9 भी नहीं चलेगा completely 55% होना चाहिए और अगर F.E.S.T. O.B.C. candidate है आप 50% आपका aggregate होना चाहिए तब आप इस form को fill कर सकते हैं PG result अगर awaited है सपोस करते हैं आप पहला semester है आप पीजी का एक्जाम देने वाले हैं तो भी आप इस form को fill कर सकते हैं अप सपोस करते हैं आपने first year में है और आपने net का अपने net कालिफाई भी कर लिया तो net आपको दो साल का समय देती है कि आप अपनी PG degree complete कर लिए तो साल के समय तक आप अपनी क्वालिफाई कर लिए उसके बाद पर नहीं तो इस certificate को डिसक्वालिफाई कर दिया जाता है ठीक है और जो पीजी पीजी होल्डर्स हैं जिन्होंने 19 सेतंबर 19 सुइंग क्यामिय से पहले किया है उनको 5% का relaxation मिलता है मार्क्स ने अब यहां पर बात कर लेते हैं तो जिसे मैंने आपको बताया कि लिए कोई एज लिमिट नहीं होती लेक्शिशिप के लिए तो आप कभी भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं लेकिन अगर आपको ज्यारिफ के लिए डालना चाहते हैं तो फिर आपको 30 अगर आपकी एज है 30 अब 30 क्या अगर आप मेल कैंड है मेल कैंडिडेट है और जनरल कैटिगरी में आती है अन्रिजर्फ कैटिगरी में आते हैं तो जो मिनिमम एज है वो आपकी कितनी होनी चाहिए 30 तो आप अगर मेल है और जनरल कैटिगरी के है तो आपका जो मिनिमम एज होगा वो 30 साल होगा ठीक है लेकिन अगर आपको र reservation मिला है और साती में आप women है मतलब आप महीला है तो आपको 5 साल का relaxation मिलता है तो केवल general category के male students होंगे उनके लिए minimum age होगी 30 साल बागी सभी को 5 साल का relaxation मिला है तो BC के लिए 5 year, SCST के लिए 5 year, transgender के लिए 5 year और women और women चाहे किसी भी category के हो उनके लिए 5 साल का relaxation मिलता है इस बात का आपको ध्यान में रखना है आप बात कर लेते हैं application के form के बारे में तो जो application form होगा बैसे मैंने बताया आपको April महीने तक expected है कि आपका April महीने तक form आ जाएगा और लेकिन exam की date है उसमें आप बिल्कुल भी doubt मत कीजेगा exam जो होगा वो उसी date में होगा जो कि announce की गई है इसके बाद में examination fees के बारे में बात कर ली जाए तो 1150 रुपे होता है अगर आप journal category के हैं male है female है आपको 1150 रुपे form फिल करना होता है जर्नल EWS और OVC NCL जो category के students होते हैं मतलब जर्नल में भी economical weaker section के जो student होते हैं उनके लिए जो form की fees होगी बुछ 600 रुपे होगी SCST OVC PWD मतलब physical जो handicap लोग होते हैं उनके लिए 325 रुपे और transgender के लिए भी 325 रुपे की examination form भनने की fees होती आगे बढ़ लेते हैं हां तो question pattern देख लेते हैं किस तरीके का question का pattern होता है तो जैसे मैंने बताया MCQs आते हैं MCQs का मतलब क्या होता है question हो गया उसके बाद में आपको 4 option दिये जाएंगे और 4 option में से आपको जो सही answer है उसको tick करना होगा कंप्यूटर पर यह exam होगा तो online ही आपको tick करना होता है तो इसको MCQ कहा जाता है multiple choice of questions कहा जाता है paper 1 जैसा की बताया दो paper होता है पहला paper 1 होता है जिसमें 50 questions आते हैं और दूसरा paper 2 जिसमें आपने PG किया हुआता है उसके 100 questions होते हैं total marks होते हैं हर एक question के लिए दो number होते हैं इस बस जैसे paper 1 है उसके total marks होंगे 100 number और paper 2 होगा उसके जो marks होंगे 200 number हर एक question के लिए कितना mark होता है दो अभी तक यहां पर negative marking की कोई बात नहीं किए जो भी students इस बार preparation कर रहे हैं मैं उनको बताऊं कि जून मंध आपके लिए बहुत ही important मंध है exam देने के लिए क्योंकि उसके बास शायद हो सकता है कि अगली बार से negative marking start हो जाए क्योंकि slivers भी change होगा और NT ने अभी तक तो कोई ऐसी घुष्णा नहीं की है लेकिन में भी होसता है कि आगे इसको upgrade करते हुए इसको भी start कर लिया जाए क्योंकि SIR net में negative marking होती है आप भी बढ़ लें तो देखिए यहां पर यह बात आती है कि general category के लिए minimum qualification marks जाहिए 40% marks CST के लिए 35% और PWD के लिए OBC के लिए 35% लेकिन यह मैं आपको बता दूँ यह एक criteria है इससे नीचे आएंगे आप तो आप का जो net है को disqualify मतलब आपको बता दिया जाएगा कि आपने इस वार net को नहीं clear किया लेकिन यह नहीं है कि अगर आपने सोचा कि चलो 40% marks आगे मेरे के से बनता है जो top 6% students होते हैं उनको एक list में रखा जाता है कि merit बनाई जाती है उसमें आपको merit में आना पड़ता है अगर आप 6% में आ रहे हैं तब ही आपका net clear होता है ठीक है तो अलग-अलग category wise net के लिए cut off जाता है उसको आपको चेक करना चाहिए आप हमारे application में जाका cut off list चेक कर सकते हैं आगे बात मता हैं सबसे important क्या होता है previous year के question solve करना previous year मतलब क्या पिछले सालों के paper अगर आप net के लिए preparation कर रहे हैं तो क्या strategy अपनानी है तो आप जादा से जादा पहले तो MCQs लगाए मतलब हर एक topic के MCQs आपको लगाने चाहिए दूसरा है पिछले सा करने में अपने आपको समर्थ पाते इसके बाद में देखे salary की बताऊं तो में private college में आपको इतनी salary लगभख मिल जाती है अगर आप government college में लग जाते हैं तो और भी जादा अच्छी salary हो जाती है क्योंकि 8th pay commission या 7th pay commission लग जाता है तो salary तो बहुत ही अच्छी हो जाती है अगर आप assistant professor की post पर लग जाते हैं ये सारे centers code है जिन में exam होते हैं अलग-अलग cities में आपके exam करना कराय जाते हैं जो आप यहां पर check कर सकते हैं तो अगर आप net की up preparation करना चाहते हैं जो भी students करना चाहते हैं तो अगर आप paper one की करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ जुड़ चैनल करना चाहते हैं और समस्क्राइब बढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को किसे बन अब आपको यह चेक करना हो किस तरह से मैं पढ़ाती हो तो आप हमारे इस चैनल पर जाए प्लेलिस बनी हुई है पिछले साल की जो वीडियो से उन्हें आप चेक कर लीजे आप देखें आपको सही लगता है तो आप फिर हमारी क्लासस अटेंड कर सकते हैं आगे एक्जाम ट आप बड़ी सम दिन भी होते हैं आप अच्छे से स्टाडी अपनी कर सकते हैं और जैसे आज कल थोड़ा सा वैदा चेंज हुआ है तो जून में उतनी गर्मी होती है अब जुलाई अगस्ट में जागके गर्मी होती है तो आपको रेगुलर्ली स्टाडी करनी है आपको सब्सक्राइब करने है कोई भी आप जिससे भी आप कनेक्ट होते है उसकी जो वीडियो से उसे आपको चेक करना है रोज देखना है और एट लिस पांस सालों की पेपर करना है अब आप यह कहेंगे यह सारी चीचे हमें कहां से मिलेगी क्योंकि इतना जादा दिस्ट्रेक् पेपर वन है आप और आपकी हिंदी या इंग्लिश जो भी आपकी भाषा हो आप हमारे इस अप्लिकेशन में जाएं सेल्फ लर्निंग है इसकी यह लिंक है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगी आप डारेक्ली लिंक पर क्लिक करके प्लेयर स्टोर से हमार अच्छे नोट्स है जो कि आपको मिल जाएंगे तो आप उस नोट्स को पर्चिस कर सकते हैं अगर अगर एजुकेशन के लिए आप हमारे नोट्स को पर्चिस कर सकते हैं ठीक है हिंदी इंग्लिश दोनों भाजाओं में इसके साथ साथ में यह जो MCQ की में बात कर रही हू यह एम से क्यों आपको कहा मिलेंगे तो यह भी आपको हमारे अप्लिकेशन में मिल जाएंगे जिसमें आपको ढ़ेडो test series मिलेंगी test series का मतलब क्या होता है कि हर एक जैसे slivers होगा तो slivers की हर एक unit के आपको questions में लेंगे तो आप पहले notes से पूरा notes पढ़े फिर उसके बाद test series पर जाएं test series में जो questions है वो solve करें फिर आपको पिछले 5 सालों की papers भी वहां मिल जाएंगे papers solve करें इस तरह से आपको अगर अपनी targeted study करना चाहते हैं तो इस application में आपको वो सब कुछ मिलेगा जो net के लिए बहुत सुरूरी होता है make sure कि हमारे application को download करें notes आप purchase करें और उसके साथ में test series जो है वो भी purchase कर सकते हैं और आप अपनी study को कर सकते हैं साथ ही साथ में हमारी जो channel है उसमें आप हमारे साथ जोड़कर अपनी preparation कर सकते हैं इसमें सिर्भ आपको वीडियो देखने हैं जब हमारी online class चलती इसमें आपको कोई शुल्क नहीं देनी है तो इस तरह से आप हमारे साथ जोड़कर अपनी preparation कर सकते हैं इसके अलाव आपकी कोई भी query होती है तो यह है हमारा WhatsApp नमबर इस पर आप हमें अपने query लिख कर देज़ दीजिए अगर आप हमारा WhatsApp group join करना चाहते हैं तो इस नमबर पर मुझे message करें और हमारे group के मैं आपको group में add कर लोगी टेलिग्राम चैनल से जरूर जुड़ जाए क्योंकि जो भी मैं पढ़ाती हूँ उसकी notification आपको टेलिग्राम पर मिल जाएंगे इंस्टाप पे stories डालते रहती हूँ वो आपको मिल जाएगी Facebook पे बहुत सारी information में share करती रहती हूँ हमारा Facebook page है उसको आप download कर लेज़े उसके साथ साथ में अगर आपको कुछ mail लिखना है तो इस mail ID पर हमें लिख सकते हैं यह हमारा application है इसकी मैंने आपको अभी बात बताई है इसको आपको ज़रूर तो डाउनलोड करना है दोनों ही users या iOS users दोनों के लिए मैंने यहां पर लिंक दी है लिंक आपको description box मिल जाएगी जैसे आप खोलेंगे description box पहले आपको यह link मिल जाएंगे application की तो आप उनसे हमारे application को download कर सकते हैं तो यह आज का video था जिसमें मैंने बात करें UGC net के बारे में तो जो भी students पहली बार दे रहे हैं जो first attempt करेंगे इस बार अब बहुत सारे students यह बात करते हैं कि मेरी तो इस बार preparation नहीं होगी तो ऐसा करूँगा कि मैं जून का नहीं दे का December का दूँगा अगर आप इस सोच में रहेंगे तो आप कभी भी net exam नहीं दे पाएंगे क्योंकि ऐसा कभी समय नहीं आएगा जब आप ये बात कहेंगे कि मेरी इस बार completely तयारी हो गई है जब आप एक बार exam देंगे तो उस exam में आपने अपकर बहुत अच्छा से मैनत किये तो पहली बार में आप qualify कर जाएंगे अगर नहीं है तो पहली बार exam देने पर तो ये समझ में आता है कि हमें exam देना कैसे है ना दूसरी बार फिर आप अपना exam clear कर पाते हैं इसलिए जो भी student पहली बार इस वीडियो को आज पर्स टाइम देख रहे हैं तो मैं आपसे एक बात कहूंगी कि आप जून का exam जरूर देचे क्योंकि ये मान के चलिए कि बहुत कुछ changes हो जाएंगे इस exam के बार में तो फिर हो सकता है कि आपको net qualify करना tough हो जाए है ना तो इस बार इस लिबस का हो सकता है last exam होगा इस लिबस में भी बदलाव आएंगे तो बहुत ज़रूरी है कि इस बार आपको net qualify करना ठीक है तो इस वीडियो को यहीं finish करती हूँ आपको बहुत सही लगा होगा information अच्छी लगी होगी clearly समझ में आगोगा और बहुत जल में आपको notification शेयर करूंगी जो भी students हमारे साथ जूड़ना चाहते हैं online class में हमारे साथ regular जूड़ सकते हैं तो खतम करें इस वीडियो को अगर अच्छा लगा है तो जाते जाते लाइक जरू करना शेयर करना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करके उनसे भी subscribe करने को कहेगा तो फिनिश करती हूँ इस वीडियो को मिलती हूँ पहुचल नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अपना बहुत ख्यार रखे इस इस मौनिशा शाइनिंग ओ बाई